Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मैदे की क्ले। बहुत ही आसान है इसे बनाना, ठीक है। और बच्चे तो इसे बहुत ही पसंद से खेलते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि बाहर बहुत ही महंगा मिलता है, बट हम घर में बस मैदे से बना सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से हम इसे बना के तैयार करते हैं। ये है हमारा Maida, जो कि हम लेंगे बस दो चम्मच। ये हमारा पहला चम्मच, ठीक है। एकदम बराबर आपको मेज़रमेंट इसका रखना है। ये हमारा एक चम्मच और बाद में हमारा ये दूसरा चम्मच, ठीक है। और जिस चम्मच से आप Maida ले रहे हो उसी चम्मच से आपको सब चीज़ लेना है, ठीक है। ये आपको ज़्यादा मेन ध्यान रखना है। जिस भी चीज़ से आप मेज़रमेंट करते हो सब चीज़ उसी चीज़ से आपको सबका मेज़रमेंट करना है। ये हमारा दो चम्मच हो गया Maida. सो अब हम क्या करेंगे, ठीक है, ये हमारा दो चम्मच Maida है। अब हम मैदे को मैदे को साइड में रख देते हैं और ये हमारा है पानी, ठीक है। एक एक चम्मच हम इन दोनों को ले लेते हैं। ये हमारा नमक है, ये हमारा पानी है। और अब हम क्या करेंगे, एक प्लेट लेंगे और उसी चम्मच से हम क्या करेंगे, वही वाला चम्मच है हमारा जिससे हमने Maida नापा था, इस चम्मच से हम ले लेते हैं एक चम्मच नमक, क्योंकि हमने दो चम्मच Maida लिया था इसलिए हम एक चम्मच नमक लेंगे, ठीक है। ये लीजिए, हमने एक चम्मच इसमें से नमक हम लेके उसी जो हमने एक बस सादा प्लेट हमने लिया है उसमें डाल लेते हैं। ये देखिए हमारा एक चम्मच नमक है और उसी चम्मच से हम डालेंगे एक चम्मच पानी। नमक को हम साइड में रख कर एक चम्मच पानी लेकर अब डाल लेते हैं। ये हमारा एक चम्मच पानी। अब हम हाथ से थोड़ा चम्मच ऐसे चलाएंगे कि जिससे कि नमक पानी में मेल्ट हो जाए। अब हम नमक को पानी में अच्छी तरीके से मेल्ट कर लेंगे, ठीक है गाइस। सो आप देख रहे हो मैं कैसे चम्मच से चला चला के मेल्ट कर रही हूँ और ये हमारा मेल्ट हो गया, जिससे कि जब हम आट अरे मैदे का डो बनाएंगे उसमें दरदरापन नहीं रहेगा। जब पानी में नमक मेल्ट हो जाएगा तो अच्छा रहेगा ना। सो अब हमारा अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया, मैंने इसे मैदे मैदे में मिला दिया है, ठीक है। अच्छी तरीके से हमें पूरा मिक्सचर मिला लेना है। ये देखिए मैंने मिला लिया है। अब आपको क्या करना है, चम्मच से अब आपको इसे मिक्स करना है, ठीक है। आप देख रहे हो मैं कैसे मिक्स कर रही हूँ, ऐसे आपको चम्मच से मिक्स करना है। ये देखिए एकदम आपको इसकी सॉफ्ट डो चाहिए, ठीक है। चिपचिपी डो नहीं, सॉफ्ट डो चाहिए, ठीक है। जिससे कि अगर आपको ये गीला लग रहा है तो आप इसमें Maida डस्ट कर सकते हो, बट मुझे नहीं गीला लग रहा है और ये हमारा परफेक्ट हो गया है। आप देख रहे हो एकदम ऐसे मुझे डो चाहिए। अगर आपको कहीं से भी गीला लगता है तो आप इसमें प्लीज़ Maida ऐड कर लो, बट एकदम आपको सख्त आटा नहीं चाहिए।
मेरे मेज़रमेंट से बनाएँगे तो आपको गीला नहीं लगेगा। अब आपको थोड़ा हाथ से ऐसे डो परफेक्ट कर लेना ये देखिए। आप देख रहे हो कितना सॉफ्ट हमारा बना है डो। गाइस आप देख सकते हो इसे बनाना बहुत ही आसान है। प्लीज़ आप लोग बना के ज़रूर बच्चों को दीजिएगा। वो बाहर की क्ले ख़रीदना मना ही कर देंगे। और <coughs> अब इसमें मैं जो डालूँगी सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जैसे कि क्ले सॉफ्ट रहती है, वो है कोकोनट ऑयल। हम डालेंगे इसे उसी चम्मच से एक चम्मच बस। ये हमारा कोकोनट ऑयल है, इसमें बस हमने एक चम्मच ऐड कर दिया है। और अब आपको क्या करना है, इसे भी अच्छी तरीके से आपको इस मैदे वाले डो में मिक्स कर लेना है इस कोकोनट ऑयल को। मैं हाथ की मदद से मिक्स कर रही हूँ। अभी जस्ट मैंने ऑयल डाला इसलिए थोड़ा हाथ में फिसल रहा है। बट धीरे धीरे जब इसमें मिक्स होता जाएगा तभी नॉर्मल हो जाएगा। ये देखिए ये देखिए अभी मेरी अब सॉफ्ट तो हो गई है। अब आप हाथ से इसे थोड़ा इसे अब अपने हाथ से इसे अच्छी तरीके से डो इसका बना लीजिए, अपने हाथ पे रख के रब कर लीजिए। अब मैं इसमें डालूँगी अपना कलर, ये मेरा फैब्रिक कलर है। अगर गाइस आपके पास वाटर कलर तो आप वो भी डाल सकते हो, ठीक है। आप अपने मनपसंद कलर डाल दीजिए। तो मैं यहाँ ग्रीन कलर डाल रही हूँ और थोड़ा उंगली से लेकर उसके बाद इसमें मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए। अब आप क्या करिए, इस कलर को इसके अंदर अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए चलिए। ये देखिए, अब मैं क्या कर रही हूँ, फिर से इसका डो बना रही हूँ मतलब मिक्स कर रही हूँ कलर को इसके अंदर, जिससे कि कलर चारों तरफ मिक्स हो जाए। और अब आपको हाथ पे रख के इसे रब करना है, इसकी लंबी लंबी स्टिक्स बनानी है। आप देख रहे हो इसके अंदर कैसे कलर चारों तरफ मिक्स हो रहा है। प्लीज़ मेरे स्टेप से आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा क्ले बनता है, आप देख सकते हो। और देन अगर आप, आपके घर में Maida नहीं अवेलेबल हो तो मैं अगला वीडियो आपके आटे के क्ले डालूँगी। ये कितनी सॉफ्ट बन के हमारी तैयार हुई है। हाँ अगर आपको कलर कम पड़ रहा है तो आप और कलर ले सकते हो, अगर आपको लाइट कलर बनाना है तो आप और कम ले सकते हो, ठीक है। आपको जिस हिसाब से कलर वलर बनाना है आप ले सकते हो, ठीक है। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मस्त हमारी बनकर तैयार हुई है। ऐसी ही क्ले हमें बाहर मिलती बट बहुत ही कॉस्टली, बहुत ही महंगी मिलती है, ठीक है। हम घर पे भी कितने आसान तरीके से कितने कम चीज़ों से बना के तैयार किए हैं। और अगर आप बच्चों को अलग-अलग कलर के बना बना के दे दोगे तो वो खेलते ही रह जाएंगे और बोलेंगे मुझे बाहर का नहीं चाहिए, ठीक है। ये देखिए मैं इसे खींच रही हूँ, कितना स्ट्रेचेबल है, कितने सॉफ्ट बनी है हमारी, एकदम बाहर जैसी बनी है ना। ये देखिए क्या कोई कहेगा ये घर का बना हुआ है? नहीं ना। सब कहेंगे कि मम्मा आपने बाहर ही से लाया है ना। अब मैं आपको इसकी रोज़ बनाना बताऊंगी। आपको क्या करना है, छोटी छोटी इसकी सारी लोइयाँ कर लेनी है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। और अब आपको अच्छी तरीके से इसके गोल कर लेना है और एक लोई आपको थोड़ा साइड में रखना है, उसका हमें बाद काम, बाद में काम पड़ेगा। अब आपको एक लोई उठानी है और अपने हथेली के बीचों बीच में रख के इसे एक बार प्रेस करना है। ये देखिए मैंने प्रेस किया और एकदम ये देखिए ऐसे आपको सारे कर लेने हैं। मैं आपको एक और करके दिखाती हूँ। आपको बस हल्का सा दबाना है, बहुत ही एकदम पतला नहीं कर देना इसे, ऐसे। और अब आपको क्या करना है, इन दोनों को लेके एक के ऊपर एक चिपका देना है। ऐसे आपको सारे चिपकाने हैं, ठीक है। ये देखिए एक और मैं आपको करके दिखा दे रही हूँ। फिर इसे लूँगी और जैसे मैंने पहला वाला चिपकाया था इसे भी चिपका देना है मुझे वैसे ही। एक के ऊपर आपको एक ही चिपकाना है, इधर उधर आप मत चिपकाइएगा प्लीज़। और ये बहुत ही मस्त रोज़ बन के तैयार होता है, ठीक है। ऐसे आपको क्या करना है, सारे कर लेने हैं, ठीक है। ये देखिए हमारे सारे हो गए। जो मेन अब स्टेप है वो अब शुरू होता है। अब हम इसे एकदम बराबर जगह रख लेते हैं। एकदम आपको प्यार से रखना है, मतलब बहुत ही हड़बड़ी में आपको नहीं रोल करना है। अब आपको एक तरफ से आपको रोल करते हुए चलना है। आप एकदम लाइट हैंड से करिएगा, बहुत ही तेज़ तेज़ मत जल्दी जल्दी कर दीजिएगा जिससे कि हमारी टूट जाए या मुड़ जाए, ऐसे आप मत करिएगा प्लीज़। ये देखिए हम रोल कर दिए और हमारी रोज़ की शेप इसने ले ली है। आप देख सकते हो कैसा रोज़ बना है, बहुत ही मस्त रोज़ बना है ये हमारा, ठीक है। दोनों तरफ से हमें रोज़ मिला है। अब आपको जिस साइड का रखना है आप रखो। और ये जो मैंने पहले एक लोई बचाई थी ना, अब देखिए उसकी डंठल बनेगी हमारी। अब आपको क्या करना है, अपने हाथ से उसकी डंठल बनानी है, स्टिक बना लेनी है। बहुत ही पतली नहीं बनानी, थोड़ी मोटी ही बनानी है, जैसे मैंने बनाया मोटा सा। अब आपको एक साइड पर चिपका देना है और अपने हाथ की मदद से उसे एक साथ ऐसा करना है कि लगे कि उसी में अटैच्ड है ये, दबाते हुए उससे मिला देना है। ये देखिए ये हमारा पूरा परफेक्टली रोज़ हमारा बनके तैयार हुआ है, ठीक है। और बहुत ही आसान तरीके से हमने रोज़ बनाया है। क्ले बनाना बहुत ही आसान है, प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बच्चों को बना के ज़रूर दीजिएगा। बाय बाय। मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। Thank you.